मध्य प्रदेश में कोरोना से कोहराम, इसी बड़ी अपडेट के साथ हम हाजिर हैं MP News TV पर। स्वागत आपका, मैं हूं निधि आपके साथ और अपडेट हम आपको देना चाह रहे हैं कोरोना वायरस को लेकर कि मध्य प्रदेश में तेजी से फैल रहा है कोरोना वायरस। शुरुआत इसकी हुई जबलपुर से, लेकिन एक पॉजिटिव मरीज भोपाल में भी पाया गया है। अधिक जानकारी के लिए सीधे जुड़ते हैं हमारे संवाददाता संदीप से। संदीप जी बताएं क्या कुछ अपडेट है?
आ, बिल्कुल देखिए निधि की कोरोना ने अगर मध्य प्रदेश में भी एंट्री दे चुका है कोरोना, और अगर देखें तो फिलहाल जबलपुर में कोरोना की संख्या पाँच है कोरोना के मरीजों की, और राजधानी भोपाल में कोरोना का पॉजिटिव मरीज पाया गया है। तो कुल मिलाकर मध्य प्रदेश में फिलहाल कोरोना के छः मरीज हो चुके हैं। तो ऐसे में अगर हम बात करें तो कोरोना को लेकर शासन प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट मोड में आ गया है और अब दहशत का माहौल मध्य प्रदेश में देखा जा रहा है। और फिलहाल मध्य प्रदेश के कई जिले जो है लॉकडाउन की स्थिति में है। अगर बात करें तो करीब तीस जिले लॉकडाउन कर दिए गए हैं। राजधानी भोपाल भी कल आधी रात से लॉकडाउन हो। राजधानी भोपाल से सटे कई जिले, रायसेन की बात कर ले, विदिशा की बात कर ले, होशंगाबाद की बात कर ले, उज्जैन की बात कर ले, देवास की बात कर ले, मंदसौर सहित तमाम ऐसे कई जिले हैं जो कि लॉकडाउन है। यानी कि सुबह से सड़कों पर सन्नाटा देखा जा रहा है और पूरी तरीके से लोग अपने घरों में कैद हो चुके हैं कोरोना की दहशत से। शासन प्रशासन एक्टिव मोड में है। जरूरी जो दुकानें हैं, अगर हम बात करें कि पेट्रोल पंप है या मेडिकल स्टोर्स हैं, क्लिनिक हैं और गैस एजेंसियां हैं, ऐसी तमाम जो चीज़ें हैं, जो दुकानें हैं वो खुली हुई है। लेकिन फ़िलहाल जो तमाम व्यापार हैं वो मध्य प्रदेश में बंद हो गए। यानी कि कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि पूरा मध्य प्रदेश कोरोना की वजह से दहशत में है और लोग अब जो है कोरोना के खिलाफ अगर देखें तो एक एकजुटता भी दिखा रहे हैं, जंग भी देख लड़ी जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निधि जनता कर्फ्यू का आह्वान किया था और जनता कर्फ्यू का असर मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि देश भर में देखा गया था और लोग अपने घरों में सन्नाटा सा घरों में कैद हो गए थे।
जी।
इसकी वजह से सड़कों पर सन्नाटा देखने को मिला, इक्का दुक्का लोग ही जो है अपने घर से बाहर देखने को मिले। ना सिर्फ लोग अपने घरों में थे बल्कि सड़कों पर देखा जाए तो जो यातायात व्यवस्था थी वो भी पूरी तरीके से बंद हो गई थी और तमाम लोग जो हैं कोरोना से बचाव के लिए पूरी तरीके से जागरूक हो चुके हैं।
जी।
यानी कि अपने घर में बैठ, क्योंकि अगर बात करें निधि तो कोरोना के खिलाफ एक ऐसी लड़ाई है जो सिर्फ घर बैठकर ही लड़ी जा सकती है।
जी।
तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि फ़िलहाल मध्य प्रदेश में कोरोना और अपना पैर ना पसारे, उसको लेकर शासन प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट नज़र आ रहा है। एडवाइजरी जारी की गई है, लोगों से मुनादी करके गुहार लगाई जा रही है, अपील की जा रही है कि वो अपने घरों में रहें, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में ना जाएं।
जी।
क्योंकि अगर बात करें तो ये जिस तरीके से स्वास्थ्य महकमे ने एडवाइजरी जारी की है, 20 से 25 लोगों की भीड़ जुटने से मना किया है।
जी।
तो ऐसे में लोगों को ये हिदायत दी गई है कि वो भीड़ वाली जगह में ना जाएं, कोरोना से संक्रमण से बचें, बार-बार अपने हाथ धोएं, सैनिटाइज करें। तो इस प्रकार से देखा जा रहा है निधि कि फ़िलहाल मध्य प्रदेश में दहशत का आलम है, या हम कह सकते हैं कि कोरोना कर्फ्यू पूरे मध्य प्रदेश में देखने को मिल रहा है और तमाम जो बड़े-बड़े ज़िले हैं वो लॉकडाउन कर दिए गए हैं।
जी बिल्कुल, जैसे कि आपने अपडेट किया राजधानी भोपाल को लेकर और उसके आसपास के इलाकों को लेकर, वहीं मध्य प्रदेश के सबसे बड़े शहर इंदौर में किस तरह के हालात है? कल तो था जनता कर्फ्यू का दिन, तो जाहिर सी बात है कि लोग नहीं निकले, पूरा सपोर्ट मिला, लेकिन फिर भी पर्टिकुलरली अगर हम इंदौर की बात करें तो किस तरह के हालात फिलहाल आज के दिन देखने को मिले?
आ, बिल्कुल निधि, देखिए कि इंदौर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है और मिनी मुंबई भी कहा जाता है इंदौर को।
बिल्कुल।
चूँकि इंदौर एक ऐसा शहर है जो कि सफाई में 3 बार अपना जो है इतिहास रच चुका है और ऐसे में इंदौर में भी कोरोना को लेकर जो है पूरी तरीके से सख्ती बरती जा रही है। फिलहाल इंदौर को लॉकडाउन नहीं किया गया है, लेकिन कोरोना से बचने के लिए पूरी तरीके से सावधानी बरती जा रही है। पूरे इंदौर शहर में धारा 144 लागू है, यानी कि हम कह सकते हैं कि भले ही लॉकडाउन नहीं किया गया है, लेकिन इसके बाद में जिला प्रशासन जो है वो और स्वास्थ्य महकमा पूरी तरीके से अलर्ट मोड में है। क्योंकि इंदौर की बात करी की जाए या ख़ासतौर पर इंदौरियंस की बात की जाए तो अपने आप में वो काफ़ी जागरूक कहलाते हैं। लेकिन आ, कल एक छोटी मोटी एक चूक जरूर हुई थी निधि, जिस तरीके से जनता कर्फ्यू के दौरान आह्वान किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि वो अपने घर पर ही रहकर जो है थाली, घंटी और जो भी शंख है वो बजाकर लोगों का उत्साहवर्धन करें, लेकिन ऐसा आ, लोगों ने जनता कर्फ्यू का पूरी तरीके से पालन किया।
जी।
लेकिन शाम, शाम को जैसे ही शाम होती है, सूरज ढलता है, तो लोग बड़ी संख्या में रैली और जुलूस निकालते हुए राजबाड़ा पर एकजुट हो गए थे। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना था कि प्रधानमंत्री ने, भारत सरकार ने या स्वास्थ्य विभाग ने ये दिशा निर्देश जारी किए हैं कि भीड़ एकत्रित नहीं करना चाहिए।
जी।
तो कुल मिलाकर यहाँ पर इंदौर, इंदौर वालों से एक चूक जरूर हुई है, लेकिन फिर भी अगर बात करें तो कोरोना को लेकर तमाम अधिकारी, कर्मचारी, स्वास्थ्य महकमा, नगर निगम सहित तमाम लोग जो हैं अलर्ट मोड में हैं। जगह-जगह पर पूरे शहर में जहां भी संदिग्ध नजर, जगह नजर नजर आ रही है निधि, वहां पर सैनिटाइजेशन किया जा रहा है।
जी।
ड्रोन की मदद से जो है छिड़काव किया जा रहा है संक्रमण हटाने के लिए। तो ये एक बड़ी बात है इंदौर के लिए कि ड्रोन की सहायता ली जा रही है दवाई का छिड़काव करने के लिए, ताकि संक्रमण को रोका जा सके।
जी।
फिलहाल इंदौर की बात करें तो यहाँ पर भी देखा जाए तो तमाम जो बस सेवाएं हैं, ट्रेन सेवाएं वो रद्द कर दी गई है। जहाँ लोग ठहरे हैं उन्हें वहीं ठहरने की हिदायत दी गई है कि कहीं भी बाहर ना जाए। अगर किसी को कहीं बाहर जाना है तो वो बाकायदा पुलिस प्रशासन से अनुमति लेकर जा सकता है। अगर देखा तो मीडिया कर्मियों को और जो जो पेपर बांटने वाले लोग होते हैं या फिर जो रोज़ सुबह घर में दूध बांटने वाले लोग होते हैं उनको जो है छूट दी गई है कि वो ये काम कर सकते हैं, लेकिन तमाम लोगों से अपील की गई है कि वो जो है अपने घर से ना निकले।
जी।
और साथ ही साथ बड़े-बड़े जो स्टोर्स हैं, जब मॉल, शॉपिंग मॉल्स हैं, सिनेमा घर हैं, उनको भी बंद किया गया है। लेकिन जल्द ही इंदौर भी लॉकडाउन की स्थिति में आएगा, इस तरह के संकेत MP News को मिल रहे हैं। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं निधि कि कोरोना को लेकर जो है फिलहाल देखा जाए तो इससे निपटने के लिए सरकार ने, शासन ने, प्रशासन ने पूरे इंतजाम कर लिए हैं। कैसे भी हो आ, इसको आ, इसको ख़त्म करना है। ये जो पॉजिटिव मरीज पाए जाए गए पाए गए हैं उसमें से एक जो जबलपुर का व्यक्ति है उसकी हालत काफ़ी नाजुक बताई गई है। बाकी आ, जो चार लोग हैं जबलपुर में उनकी हालत में धीरे-धीरे सुधार हो रहा है। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं निधि कि और ज़्यादा इसके मरीज ना बढ़े, कोरोना का संक्रमण ना बढ़े, इसके लिए लोगों से भी MP News ये अपील करता है कि वो भी अपने घरों में रहें, भीड़ भाड़ वाली जगहों से जाने के लिए बचें। और कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि जो बार-बार स्वास्थ्य विभाग के जो लोग जो अपील कर रहे हैं कि बार-बार साबुन से हाथ धोइए, सैनिटाइजर का उपयोग कीजिए, तो ये करना होगा लोगों को, तभी जाकर ये संक्रमण, क्योंकि एक भीषण त्रासदी की ओर हमारा देश बढ़ रहा है और जैसे जैसे मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है तो ये एक बड़ा संकट की घड़ी है यहाँ पर देश के लिए, क्योंकि जिस तरीके से चाइना की बात करें, इटली की बात करें, तमाम देश इस संकट से जूझ रहे हैं। भारत में ऐसी स्थिति ना पैदा हो, इसके लिए लोगों को भी जागरूक होना होगा निधि कोरोना के खिलाफ, और जो है अपने घर पर बैठकर इस जंग से लड़ना होगा।
तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश हाई अलर्ट पर ज़रूर है, कोरोना की चपेट में ज़रूर है, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से मुस्तैदी से जुटा हुआ है। वहीं जनता का सहयोग भी मिल रहा है, लोग घरों में ही रह रहे हैं और इस जंग में अपना योगदान दे रहे हैं, एक लड़ाई लड़ रहे हैं। शुक्रिया संदीप जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। MP News पर अपडेट्स लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।